Hey yo boys and girls, welcome to the channel guys. आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं Pokemon emerald version. ओके, और गाइस हमने डिसाइड किया था कि हम हमारे जो नए Pokemon हैं उनको थोड़ा सा ट्रेन करेंगे। तो अभी हमने सारे पोकेमॉन्स की हेल्थ रिस्टोर कर ली है। तो देखते हैं भाई यहाँ पे कोई चैलेंजर मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। ओके, यहाँ पे तो पिछली बार कोई चैलेंजर नहीं था दोस्तों, लेकिन यार एक चीज़ मुझे चेक करनी थी जो कि मैं अभी चेक करने वाला हूँ। एक सेकेंड, जल्दी से हम अपने पोके बैग में चले जाते हैं, Pokemon बैग में। और यहाँ पर यार मुझे वो एक एच एम मिला था, हाँ फ्लैश नाम का एच एम। तो इसको मुझे किसी Pokemon को सिखाना है, तो मैं देखता हूँ किसको सिखाया जाए। ओके, इसको यूज़ करते कैसे है। Booted up an H M, all right. It contained flash, okay. Teach flash to Pokemon, all right. देखते हैं किस Pokemon को सिखा सकता हूँ मैं। शायद विज्मर को सिखा दे सकता हूँ। ओके नहीं, पर ये एबल ही नहीं है। ऑल राइट ठीक है, तो क्यों ना सेबल आई को सिखाया जाए, देखते हैं। Sableye wants to learn the move flash, okay. However Sableye already knows four moves. Oh shit guys, ये तो काफ़ी बुरी बात है। ठीक है, देखते हैं गाइज, इसके पास कोई बेकार सा मूव हो तो शायद मैं उसको हटा दूँ। लियर है, स्क्रैच है, फोर साइट है, नाइट शेड है। ओके गाइज, मैं फोर साइट की जगह इसको दे देता हूँ फ्लैश, देखते हैं क्या होता है। One two three and poof. Okay, Sableye forgot how to use foresight and Sableye learn flash. All right, तो हमने इसको फ्लैश सिखा दिया है। और अब जल्दी से चलते हैं, हम बैक जाएंगे थोड़ा सा। ओके, और जल्दी से अब भाई हम वो गुफा में वापस जाएंगे दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे वो अंधेरा जो था उसको हम इस फ्लैश के ज़रिए दूर कर सकते हैं। तो जल्दी से चलते हैं। अरे यार मैं कहाँ घुस गया? ओ शायद मैं यहाँ पे गलती से घुस गया, सॉरी दोस्तों आपके घर में घुसने के लिए। ऑलराइट, तो अब जल्दी से चलते हैं और थोड़ा सा देखते हैं उस गुफा में और क्या क्या है, क्योंकि मुझे ओ तेरी एक चैलेंजर दोस्तों। What do people do if they need to go to washroom? भाई वॉशरूम जाने को क्या मतलब, फिर वॉशरूम ही जाते हैं और क्या करते हैं? अ, पता नहीं ये लोग क्या बातें करते रहते हैं दोस्तों। What if my rod hooks a big one while I am in the washroom, I just can't go. ओ आ, ये मुझे नहीं पता <laughs> इस बारे में मैं कोई टिप्पणी नहीं कर सकता। ओके, फिशरमैन नेड, ओके ये भी एक फिशरमैन है दोस्तों, ठीक है। Fisherman Ned sent out Tentacool. Okay Tentacool, पिछली बार का बदला मैं अब लूंगा इससे। मार्शटॉम्प नहीं दोस्तों, इस बार मैं यूज़ करने वाला हूँ अपना नया Pokemon जिसका नाम है सेबल आई। जल्दी से आजा सेबल आई, दिखाते हैं इसको कमाल। ओ नहीं दोस्तों, यहाँ पे गलती कर दी मैंने। सेबल आई का लेवल थोड़ा सा कम है जो मैंने ध्यान नहीं दिया था, पर ठीक है, देखते हैं कितना असरदार होगा टेंटाकूल का अटैक सेबल आई पर। Okay, it's not very effective, इसका पॉइजन स्टिंग काम ही नहीं किया दोस्तों, मजे आ गया। अब दिखाता हूँ इसको, स्क्रैच मार दूंगा इसको। तो पहले मैं टेंटाकूल यूज सुपर सो, ओके इसने पहले क्या है, पहले अटैक कर दिया।
और इसने मुझे कंफ्यूज कर दिया है और मैं कंफ्यूज हो चुका हूँ। सेबलाई इज कंफ्यूज्ड और शायद मैं अपना अटैक खुद ही पे मार लूँगा। हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है जब आप कंफ्यूज हो जाते हैं, पर ठीक है फिर भी कोई बात नहीं। मैं अपना ये नाइट शेड यूज़ करता हूँ, पर इसने फिर पॉइजन स्टिंग यूज़ किया जो कि शायद मुझ पर असर नहीं करेगा। Okay it's not very effective, yes सही, मज़ा आ गया। पर हम कंफ्यूज है दोस्तों अभी भी। It hurt itself, oh shit, ये, ये तो गाइस गलत बात है। अ, तो ठीक है यार, सेबलाई सॉरी, लेकिन अ, ये मैच तुमसे नहीं लड़, लड़वा सकता मैं। जल्दी से मैं अपना मार्शटॉम्प निकालता हूँ और भाई ये सामने वाले का काम खत्म करता हूँ। All right Sableye, that's enough, come back, go Marshtomp. Okay Marshtomp भाई थोड़ा सा सामने वाले को सबक सिखाते हैं मिलके थोड़ा है। पॉइजन, अरे नहीं यार, लेकिन इसका पॉइजन तो असर करता है। ओके नहीं करता। ऑल राइट, मार्शटॉम्प पे भी इसका पॉइजन असर नहीं करता दोस्तों, ये तो काफ़ी बढ़िया बात है यार। मड शॉट, ओके मेरा favourite attack, one of the favourite attack, marsh, sorry mud shot. All right, और सामने वाले का काम तमाम दोस्तों, सुपर इफेक्टिव, मजा आ गया। Okay, four Tentacool fainted, Marshtomp gained 123 experience points, Sableye gained 123 experience point, बढ़िया। Player defeated fisherman Ned. Okay तो okay I lost because I am trying to go to the washroom. अरे भाई ये बंदा भी ना, भाई वॉशरूम जाना है तो वॉशरूम जाओ यार, Pokemon Pokemon क्यों खेल रहे हो, पता नहीं ये क्या इंसान है भाई। पर ठीक है, आ, हम जीत चुके हैं दोस्तों। इसको जाते जाने देते हैं वॉशरूम में, हम जाते हैं हमारे केव में जल्दी से। और भाई मैं थोड़ा और कुछ एक्सप्लोर करना चाहता हूँ वहाँ पे। लेकिन हाँ गाइज एक और चीज़ तो मैं भूल ही गया, हमको पोके बॉल खरीदने थे। तो यार यहाँ पे पोके बॉल की शॉप तो शायद नहीं थी, मैं थोड़ा चेक कर लेता हूँ, शायद हो तो मज़ा आ जाए। नहीं यार यहाँ पे तो कोई शॉप नहीं है और मुझे पोके बॉल खरीदने के लिए अब टाउन बदलना पड़ेगा, तो इसीलिए मैं अब कोई Pokemon शायद ना पकड़ूँ। तो जल्दी से मैं पहले गुफा में जाता हूँ और देखता हूँ भाई वो स्टीवन जो बंदा था जिसको हम यहाँ पे ढूंढने आए थे, शायद वो मिल जाए मुझे केव के अंदर। तो इसलिए जल्दी से पहले केव के अंदर चलो। ओके इस बंदे ने मुझे वो फ्लैश वाला वो दिया था तो ठीक है, पर यार उसको इस्तेमाल कैसे करते हैं पता नहीं यार, देखते हैं। Pokemon को बिना फाइट के बाहर कैसे लाते हैं ये मुझे नहीं पता गाइस, अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बता देना। ओके यहाँ पे इस केव में वापस आ गया हूँ मैं। अब शायद कोशिश करके देख सकते हैं हम लोग एक बार कि हम किसी Pokemon को यहाँ पे इस्तेमाल कर पाएँ। ऑल राइट, ये रहा Pokemon बैग और यहाँ पे मैंने सिखाया था सेबलाई को। ओके तो क्या मैं सेबलाई को अब इस्तेमाल, ओके मैं फ्लैश यूज़ कर सकता हूँ। This can't be used until a new badge is obtained. Oh shit guys, उसके लिए पहले हमें उस ब्रॉली को हराना पड़ेगा, जिसके लिए मुझे माकोहिता को ट्रेन करना पड़ेगा।
ओके ठीक है, कोई बात नहीं दोस्तों, इस गुफा में फिर भी हमारा बहुत सारा काम हो जाएगा। जल्दी से मैं यहाँ पे अपोनेंट्स ढूंढता हूँ और माकोहिता को लेवल अप कराता हूँ ताकि उस ब्रॉली के बच्चे को मैं सबक सिखा सकूँ। ओके यहाँ पे कोई और Pokemon जरूर मिलेगा मुझे। यहाँ पे तो काफ़ी सारे थे पिछली बार। ओके पहला कौन है ये, देखते हैं। ओके भाई तगड़ा सेबलाई, सेबलाई वो भी लेवल टेन वाला, ठीक है। सेबलाई अपीयर्ड, शायद इसको हराना थोड़ा मुश्किल हो पाएगा, लेकिन ठीक है, मैं इसको हराने की पूरी कोशिश करूंगा। जल्दी से अपना Pokemon बदलता हूँ पहले। ओके आ जाओ बेटा Makuhita. All right let's go Makuhita. Marshtomp that's enough, come back. Okay go Makuhita. चलो भाई माकुहिता आ गया हमारे डोले शोले वाला Makuhita. Wild Sableye use leer. Okay ये सेबलाई सुकड़ी को अभी सबक सिखाएगा। माकुहिता डिफेंस फेल, ठीक है, डिफेंस की जरूरत ही नहीं है मेरे को, मैं अपना टैकल यूज कर देता हूँ। ओके वाइल्ड, इसने अपना नाइट शेड यूज कर दिया, पता नहीं अटैक करता क्या है, पर हेल्थ काफ़ी कम करता है। ओके पर मेरा टैकल भी कम नहीं। ओ एक सेकेंड, <laughs> इट डजेंट अफेक्ट। अरे यार ये तो प्रैंक हो गया मेरे साथ, पर ठीक है मैं इस पर सैंड अटैक करके देखता हूँ। ओके फिर से नाइट शेड। यार ये शायद डरा तो नहीं देता हमारे Pokemon को, क्या पता, ऐसा ही कुछ लग रहा है। और भाई इस, ओ तेरी, इसने तो पूरा हेल्थ मेरा आधा कर दिया। ओ तेरी, इसके पास ये क्या क्या अटैक है यार, की ना है क्या क्या पता नहीं। ओके पर माकुहिता ये पूरा नहीं कर पाएगा, तो ठीक है गाइस। वैसे भी मतलब अगर मैं दूसरा भी Pokemon अभी यूज़ करूँ तो माकुहिता लेवल अप हो ही जाएगा। तो ठीक है मैं मार्शटॉम्प यूज़ कर लेता हूँ। माकुहिता दैट्स इनफ, हाँ दैट्स वेरी वेरी इनफ। अब मार्शटॉम्प की बारी। ओके बेटा सेबलाई, अब तुझे दिखाता हूँ, ये स्क्रैच वैच मुझ पर काम नहीं आएगा। ओके क्रिटिकल हिट वो बस बातों के लिए ठीक है, वो असल में कोई क्रिटिकल हिट नहीं है। Okay water gun, all right water gun का इस्तेमाल किया मैंने, अब देखते हैं इसका क्या हाल होता है। ओके <laughs> आधी हेल्थ तो ऐसी चली गई। नाइट शेड, ओके यूज़ कर ले भाई जो करना है, मैं तो नहीं डरने वाला। ऑल राइट और फिर से एक बार वाटर गन। ओके अब देखते हैं, अब तो शायद ये ख़त्म ही हो जाएगा बिल्कुल। ऑल राइट काम तमाम दोस्तों। Wild Sableye fainted. Okay Marshtomp gained seventy. Okay Makuhita gained seventy. Okay चलो बढ़िया है, ऐसे ही करके लेवल अप कराता हूँ धीरे धीरे सबको। ओके कोई दूसरा बंदा आ जाए अब, जिसमें भी दम है आ जाओ भाई जल्दी से। ओके एक और आ गया, कौन है ये? एक और सेबलाई। ओके कोई प्रॉब्लम नहीं, सेबलाइज की पूरी आर्मी को हराऊंगा आज मैं। Wild Sableye appeared, go Marshtomp. Okay Marshtomp से पहले आ, मुझे लगता है कि पहले माकुहिता को लाना चाहिए।
तो क्या होगा कि यार दोनों को लेवल अप मिलेगा। Marshtomp that's enough, come back. Okay go Makuhita, एक अटैक करके मैं Pokemon चेंज कर दूंगा, लेकिन यार एक अटैक तक टिकना भी चाहिए माकुहिता, देखते हैं टिकता है या नहीं। ओके माकुहिता's डिफेंस फेल, ओ तेरी डिफेंस कम कर दिया, पर ठीक है मैं अपना सैंड अटैक करता हूँ जल्दी से। Okay wild Sableye used foresight. Okay ये फोर साइट से होता क्या है दोस्तों मुझे नहीं पता, पर ठीक है आइडेंटिफाई कर ले भाई, ठीक है कर ले। Makuhita use sand attack. Okay Sableye's keen eye prevents accuracy loss. Okay शायद अटैक नहीं हो पाएगा, ठीक है कोई बात नहीं। Pokemon वापस मैं चेंज करता हूँ और बुलाता हूँ हमारे मास्टॉम को। ऑल राइट तो Makuhita that's enough, come back. Okay guys इससे क्या होगा आपको पता ही है, दोनों को पॉइंट्स मिलेंगे। तो ओके अब ये जो भी अटैक करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मास्टॉम्प इसके लिए कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है। ऑल राइट डिफेंस फेल <laughs> कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जल्दी से मड शॉट यूज़ करता हूँ, इसका काम तमाम करता हूँ दोस्तों। ओके देखते हैं। ऑल राइट एक शॉट में काम तमाम। वाइल्ड सेबलाई फेंटेड। ओके इसीलिए बोलता हूँ बेटा <laughs> अपने से बड़ों से पंगा नहीं लेना चाहिए, और मेरा लेवल तो ट्वेंटी है। <laughs> ऑल राइट तो गाइस काफ़ी डम बातें करने के बाद हमने काफ़ी सारी लड़ाइयाँ कर ली है, और काफ़ी सारी डम बातें करता ही रहता हूँ मैं, तो प्लीज़ इग्नोर करना उनको। ओके एक और Pokemon आ गया, कौन है ये? एरन। ओके इसको तो भाई पकड़ना चाहता था मैं वैसे, क्योंकि इसका इवॉल्व फॉर्म काफ़ी तगड़ा होता है। पर देखते हैं अब क्या कर सकते हैं, अगर इसको मतलब बचा पाए तो इसको ज़रूर पकड़ लेंगे, वरना तो इसका काम तमाम होने वाला है। ये रहा टैकल। ओ टैकल इस पे ज़्यादा असरदार नहीं होता, पर ठीक है। हेडबट, ओ शिट, इसका हेडबट ओ नाम से लगा था काफ़ी तगड़ा होगा, पर यार ये तो ऐसे ही छोटा मोटा अटैक निकला है। ओके मैं अपना मड शॉट यूज़ करता हूँ। ऑलराइट देखते क्या होता है, और ये ख़त्म, ये इसको नहीं बचा पाए हम, तो इसको नहीं पकड़ पाएंगे। Okay wild iron fainted. Alright Marshtomp gained one thirty seven experience points. Alright okay तो गाइज अब मैं थोड़ा सा अपने डार्क टाइप Pokemon को भी यूज़ करना चाहूँगा। ओके कौन आ गया? ओके जुबैट है, ठीक है बेटा जुबैट, अब तू थोड़ा एक तगड़े Pokemon से लड़ेगा। जल्दी से मैं बुलाता हूँ अपने नए Pokemon को, जल्दी से आ जा बेटा सेबलाई। ऑल राइट जल्दी से आ गया सेबलाई। मार्शटॉम्प तुम्हारा काम हुआ ख़त्म, अब सेबलाई की बारी। ओके सेबलाई यार पता नहीं इसका ऑरा ही कुछ अलग है, काफ़ी तगड़ा लगता है देखने से ही। और इसने लीच लाइफ यूज़ किया, हेल्थ चूस ली, पर क्या ही कर सकते हैं अब, हमारे पास इसका कोई वो नहीं है, तोड़ नहीं है फ़िलहाल, पर ठीक है हमारे पास काफ़ी तगड़े अटैक्स है। पहले मैं नाइट शेड यूज़ करके देखता हूँ, पर ये तो भाई लीच लाइफ यूज़ ही किए जा रहा है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा।
पर ठीक है, हमारा अटैक शायद काम करेगा। आ, हाँ काम करेगा। All right, night shade. Okay, सामने वाले का कितना काम तमाम हुआ? अरे नहीं, ज़्यादा असरदार नहीं। ठीक है, स्क्रैच यूज़ करता हूँ। ओके, इसने फिर से लीच लाइफ यूज़ किया और काफ़ी सारी एनर्जी चूस ली है। पर ठीक है, कोई बात नहीं, हम भी किसी से कम नहीं है, थोड़ा सा सब्र करते हैं। और ये रहा स्क्रैच। ऑल राइट, काफ़ी तगड़ा अटैक। ओके सेबल आए, एक और आखिरी स्क्रैच मार देते हैं इसको। सुपर सोनिक यूज़ कर दिया इसने और इसका अटैक मिस हो गया है। <laughs> सेबल आए का स्क्रैच लग गया लेकिन, और जुबैट का काम तमाम। Wild Zubat fainted. Okay, Marshtomp gain thirty eight experience points और सेबल आई को भी पॉइंट्स मिल चुके हैं दोस्तों। ऑल राइट, तो गाइज अब एक बार मैं थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ अपने पोकेमॉन्स की हेल्थ। जल्दी से जाता हूँ भाई Pokemon सेक्शन में। ओके, सेबल और माकुहिता जिनको मुझे ट्रेन करना था गाइस, वो लोग तो काफ़ी मतलब कमज़ोर हो चुके हैं। माकुहिता को मैं स्पेशली ट्रेन करना चाहता था, पर ठीक है, शायद हमको पहले जाके ब्रॉली को हराना ही पड़ेगा। और मेरे ख्याल से मार्श मार्शटॉम्प अब काफ़ी ताकतवर हो चुका है, तो शायद उसको हरा पाए। तो एक बार ट्राई करके देख लेते हैं।